ये देखिए, बहुत ही ताज़े ताज़े फूल गोभी का फूला फूला खास्ता करारा नाश्ता। ये नाश्ता के आगे आप भूल जाएँगे पूरी पराठा और पकौड़ा। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ गोभी का बहुत ही टेस्टी यूनिक स्टाइल में खस्ता करारा नाश्ता। इसके आगे आप पूरी पराठा पकौड़ा खाना भूल जाएँगे। आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर बनाकर देखें, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो चलिए गोभी से नाश्ता मैं बनाना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले मैं बड़े बर्तन को गैस पे रख दी हूँ। इसमें मैं पानी को डाल देती हूँ। अब दो गिलास पानी इसमें डाल दें। डालकर आप एक पूरा गोभी को ले लें। मैं एक पूरा गोभी, अच्छा गोभी लेकर इसमें डाल देती हूँ। और डालकर आप इसे अच्छे से गर्म होने दें, पानी को गर्म होने दें। इसमें थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर को डाल देती हूँ। डालकर मैं इसे पका लेती हूँ। आप थोड़ी देर इसे पाँच मिनट तक आप इसे पकने दें, ये अच्छे से पक जाएगा। तो इसका नाश्ता जो है बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो मैं इसे अब निकाल ली हूँ पानी से, ऐसे ठंडा होने देती हूँ। ये हल्का ये पका हुआ हो गया है। अब मैं इसे छोटे-छोटे पीसों में काट लेती हूँ। आप इसे छोटे-छोटे पीस में काट कर सारे गोभी को आप हटा लें। मैं सारे गोभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे काट लेती हूँ। आप काट कर रख लें। मिक्सर में मैं डालकर इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो मैं गोभी को टुकड़ा-टुकड़ा कर ली हूँ। ये छोटा-छोटे पीसों में मैं गोभी को काट ली हूँ। ऐसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। तो मिक्सर को मिक्सर को मैं ले ली हूँ। इसमें मैं अदरक और लहसुन को डालकर इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। इसमें मैं गोभी को डाल देती हूँ। जो उबाली हूँ गोभी उसको मैं डालकर इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसमें पानी थोड़ा सा डाल भी सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि ये गोभी जो है पका हुआ है। तो मैं ग्राइंड कर ली हूँ। कढ़ाई में तेल डालकर मैं तेल को गर्म कर ली हूँ। इसमें मैं जो ग्राइंड किया हुआ गोभी है उसको मैं भून लेती हूँ। आप इसमें डालकर ऐसे अच्छे से आप थोड़ी देर इसे भून लें। अब इस तरह से गोभी को आप भून देंगे तो ये गोभी का जो है ये कच्चापन तो पहले उबाल कर मैं रखी हूँ उससे निकल गया है, और भून दूँगी तो इसका भी जो कच्चा हल्का रहेगा ये दूर हो जाएगा। इसका नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। इसमें मैं पानी को डाल देती हूँ। पानी डालकर इसे मैं मिला लेती हूँ। मिलाकर इसे पाँच मिनट के लिए मैं इसे पकाती हूँ। आप इसे अच्छे से पका ले थोड़ी देर। आप गोभी का नाश्ता कभी भी नहीं खाए होंगे तो इस स्टाइल में आप नाश्ता बनाकर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा और सभी लोग इसे पसंद भी करेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक को डाल देती हूँ। नमक आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मैं पहले भी थोड़ा सा नमक इसमें डाली हूँ, इसलिए आप अपना हिसाब से नमक को डालकर इसे मिला लें और थोड़ी देर और इसे आप पकने दें। अब मैं इसमें मिर्ची पाउडर को डाल देती हूँ।
मिर्ची पाउडर आप अपना ज़्यादा तीखा खाना चाहते हैं या कम तीखा तो अपना अनुसार आप डाल सकते हैं। और डालकर इसे आप मिला लें और इसे और पकाकर आप इसे उतार लें। अब मैं आटा को गूँथ लेती हूँ। मैं बड़े बर्तन को ले ली हूँ, इसमें मैं गेहूँ का आटा डाल रही हूँ। दो बड़े चम्मच से मैं गेहूँ का आटा डाल रही हूँ और इसमें मैं चावल का आटा डाल देती हूँ। इसी चम्मच से मैं एक चम्मच चावल का आटा डाल देती हूँ और चावल का आटा डालकर, चावल का आटा डालने से हमारा नाश्ता जो है ये कुरकुरा क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। इसमें मैं सरसों का तेल डाल दी हूँ और गोभी जो मैं इसे ग्राइंड की हूँ, पकाई हूँ, उसको मैं डालकर आटे को मैं गूँथ लेती हूँ। आप आटे को अच्छे से इसे मिलाकर गूँथ लें। इसमें आप पानी नहीं डालें, इसी से आप आटा को गूँथ लें। आप जो ये गोभी का पेस्ट है उसी से आप आटा को गूँथ लें। आप चाहे तो ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल भी सकते हैं। तो ऊपर से मैं पानी को नहीं डाली हूँ, यही पेस्ट से हम आटा को अच्छे से गूँथ लेती तो आटा को आप अच्छे से इसे सॉफ्ट आटा गूँथ लें। मैं आटा गूँथ कर रख ली हूँ। छोटे छोटे लोई को मैं काट कर रख लेती हूँ। छोटे छोटे लोई को बना ली हूँ, ऐसे मैं बेल लेती हूँ। मैं पहले धनिया पत्ता डालना भूल गई थी, इसलिए मैं बाद में धनिया पत्ता को मैं डाल दी हूँ। मैं इतना पतला नाश्ते को बना लेती हूँ। कढ़ाई में तेल हमारा गर्म था, इसमें मैं डाल देती हूँ। डालकर इसे मैं छान लेती हूँ। आप इसे अच्छे से इसे छान लें। आपका तेल अच्छे से गर्म रहेगा तो आपका जो ये नाश्ता है ये फुला फुला बनकर तैयार होगा। ये बहुत ही फुला फुला बनकर तैयार हो रहा है। मैं इसे दूसरी तरफ पलटा लेती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। आप इसे एक बार अपने घर में ज़रूर बनाकर देखिए, ये कितना टेस्टी है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और दूसरी पूरी को मैं इसी तरह से बना लेती हूँ। इसी तरह से मैं पूरी को डाल दी हूँ और डाल कर इसे बना लेती हूँ। आप गैस को मीडियम ही रहने दें तो आपका जो ये नाश्ता है बहुत ही फुला फुला क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो मैं दूसरी तरफ इसे उल्टा लेती हूँ। ये देखिए कितना फुला फुला बनकर तैयार हुआ है। आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाइए। तो मैं पूरी को बनाकर रख ली हूँ, अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही खिला खिला पूरी बनकर तैयार हुआ है। ये देखने में कितना टेस्टी है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो हमारा ये नाश्ता कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करके देखिए, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। आप इसे एक बार खाएंगे तो इसका स्वाद कभी भी नहीं भूलेंगे। मैं चाहती हूँ कि आप लोग इसे ज़रूर बना कर देखें, ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो आप सभी को परिवार भी बहुत ही पसंद करेंगे ये नाश्ता खाकर देखेंगे तो।
तो मैं मिलती हूँ आप सभी से कल नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहे, हंसते रहे और मुस्कुराते रहें।